तो ये हमने रिंग चेन पढ़ा, उसके बाद ट्यूटोमर्स पढ़ा। अगर डेफिनेशन देखी जाए तो हम ऐसे लिख सकते हैं, two compound having same molecular formula but different structure formula because one compound having, हम बोल सकते हैं ketone and other is enol. ये हमारा बेसिक सा हो गया कि भाई क्या डेफिनेशन होगी, लेकिन हम कैसे माने कि एक दूसरे में कन्वर्टेबल है। तो हमारे लिए बेसिक डेफिनेशन तो हो सकती है कि ऐसा हम बोल सकते हैं, लेकिन इससे अच्छी डेफिनेशन हो सकती है ये एक दूसरे में हाइड्रोजन ट्रांसफर की वजह से जनरेट हो रहे हैं, यानी कि इन अबाउट, यानी two compound having same molecular formula but convertible to each other due to movement of hydrogen. तो एक और डेफिनेशन बनेगी इसकी जो इससे ज़्यादा बाद में आई और ज़्यादा अच्छी है, two compound which are convertible to each other by movement of hydrogen at room temperature, at room temperature. तो ये मेरे दिमाग में सब पहली डेफिनेशन आई थी, फिर दूसरी हमने ये देखी क्योंकि हमें बाद में पता चला नहीं भाई कीटोन इनॉल ही नहीं कुछ और नाइट्रोजन कंपाउंड भी इस तरह की ट्यूटोमेरिस जैसे ही मैकेनिज्म शो करते हैं, उन्हें अलग से नाम नहीं दे सकते। तो हमने फिर क्या कर दिया, ट्यूटोमेरिस की डेफिनेशन को और अपग्रेड कर दिया। तो मैं कैसे पहचानूंगा ये एक दूसरे के ट्यूटोमर्स हैं? उसके लिए पहले तो मेरे को मैकेनिज्म समझनी पड़ेगी, मैकेनिज्म क्या है, मैकेनिज्म। तो मैं यहाँ पर मैकेनिज्म समझा रहा हूँ आपके साथ, बहुत इजी है। मैकेनिज्म हम कैसे देखते हैं, यानी हमारे लिए ये एक दूसरे में कन्वर्टेबल है, तो इसकी मैकेनिज्म क्या होती है, बेस कैटेलाइज्ड है ये, बेस कैटेलाइज्ड। कैसे बेस कैटेलाइज्ड है, यहाँ हमारे पास OH माइनस आया, OH माइनस इस हाइड्रोजन को निकाल लेगा। ये कौन सी हाइड्रोजन है, ये फंक्शनल कार्बन कहलाता है, ये अल्फा कार्बन कहलाता है। तो ये हाइड्रोजन भी कौन सी है, अल्फा हाइड्रोजन। ये कौन सी हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन। तो अगर अल्फा हाइड्रोजन निकाल लेता है ये यहाँ OH आया, अभी रुको, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा, H ले गया कौन, H2। फिर ये इधर आएगा, ये इस तरफ जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये O minus और यहाँ डबल बॉन्ड, शिफ्टिंग हुई है। अब यहाँ क्या होगा कि ये वाला H2O जो है, H और OH ऐसे समझे, ये H इधर आएगा और ये OH अलग हो जाएगा, तो आपको वापस क्या देखने को मिलेगा, वही कंपाउंड देखने को मिलेगा, इनोल और प्लस OH, जो दोबारा काम पे लग जाएगा अपने वहां। तो OH की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बहुत इनिशियल क्वांटिटी से भी ये काम चल सकता है। नेक्स्ट, हमें कैसे पता चलेगा कब ट्यूटोमेरिज्म है या नहीं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ट्यूटोमेरिज्म कैसे चेक करेंगे? मैं जब ट्यूटोमेरिज्म देखता हूँ किसी भी कंपाउंड में तो मेरे दिमाग में एक ही चीज़ आती है, और वो आती है कि कार्बन के साथ कोई ना कोई डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। अब इसको ऐसे समझो, या तो ये है या ये ग्रुप है, आपको इनमें से कोई एक दिखेगा NH, समझ में आ रहा है, कोई ना कोई इस तरह का दिखेगा, यानी कि कार्बन के पास मल्टीपल बॉन्ड है तो है, सही है। और ये मल्टीपल बॉन्ड ट्रांसफर होता है हाइड्रोजन के थ्रू, यानी यहाँ हाइड्रोजन का ट्रांसफर होता है, हाइड्रोजन ट्रांसफर। तो मूवमेंट ऑफ हाइड्रोजन होगा, भले ही आपको ऐसा हो सकता है कि कार्बन ट्रिपल बॉन्ड से ही जुड़ा हो, लेकिन मूवमेंट हो रहा है हाइड्रोजन का, सही है। तो मूवमेंट ऑफ हाइड्रोजन देखने को मिलेगा आपको, मूवमेंट ऑफ हाइड्रोजन। और अगर मूवमेंट ऑफ हाइड्रोजन देखने को मिल रहा है तो कोई ना कोई किसी ना किसी में चेंजेज होगा। तो जनरली इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर या तो अल्फा हाइड्रोजन जाएगा या फिर बीटा कभी नहीं जाएगा, या फिर जाएगा गामा। रेयर केस, गामा कैसे होता है वो हम देखेंगे। पहले तो अल्फा कार्बन बोलते किससे हैं, जो फंक्शनल कार्बन से अटैच कार्बन है वो अल्फा, फिर बीटा, फिर गामा। क्या एक से ज्यादा अल्फा कार्बन हो सकते हैं? हाँ, इसमें देखो ये भी अल्फा है, ये भी अल्फा है, तो ये हमारे पास हुआ। हम ये देखते हैं कि अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, तो जैसे ही अल्फा हाइड्रोजन मूवमेंट हुआ, ये पाई बॉन्ड देखा जाए तो कैसा होगा, ये पाई बॉन्ड इधर जाएगा, सिर्फ पाई बॉन्ड को मैं बता रहा हूँ, तो ये गया, उसके बदले में हाइड्रोजन उधर गया। एक हाथ देना है, एक हाथ लेना है, हाइड्रोजन लेना है और पाई बॉन्ड देना है। यहां पर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा आपको, NH2 double bond. यहां तो ये हाइड्रोजन पूरा ही उसके पास चल जाएगा, तो आपको क्या दिखेगा, C triple bond N, जो पहले कभी हमारा हुआ करता था अब वो N का है। तो अंतर है, यहाँ पर नाइट्रोजन पे क्या चार्ज है, कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर कार्बन पे नेगेटिव और नाइट्रोजन पे पॉजिटिव है। समझ में आया? तो दोनों में अंतर है। ये एक ऐसा क्लास है जिसके अंदर, इसके अंदर अल्फा हाइड्रोजन गया था, इसमें भी अल्फा हाइड्रोजन गया था, लेकिन यहाँ पर मजबूरी है, यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप का हाइड्रोजन ही ट्रांसफर हुआ है, नॉर्मल ट्रांसफर हुआ है, बीटा का आपको कहीं देखने को नहीं मिल रहा है। सही है। तो हम इसी केस को पढ़ रहे हैं कि कब आपको ट्यूटोमर्स देखने को मिलेगी, कब नहीं मिलेगी। चलिए थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं, जिनको अभी भी नहीं समझ में आया कब दिखेगी कब नहीं दिखेगी, इसको एग्जाम्पल से ही समझते हैं। फर्स्ट, नॉर्मल एल्डिहाइड और कीटोन, और कीटोन में आप ध्यान रखना, इन नॉर्मल एल्डिहाइड और कीटोन, in normal aldehyde और ketone alpha hydrogen should be present, alpha hydrogen should be present for tautomerism, क्योंकि ट्रांसफर नॉर्मल एल्डिहाइड कीटोन में सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन का ही होगा। तो क्या ये दे सकता है? हाँ दे सकता है, इसके पास तो बहुत ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन है। कितने अल्फा हाइड्रोजन है? 6, 3 इसके पास, 3 इसके पास। क्या ये दे सकता है? हाँ ये भी दे सकता है, इसके पास 3 है। क्या ये दे सकता है? हाँ दे सकता है, इसके पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? 1। यहाँ क्या ये दे सकता है? नहीं, क्योंकि इसके पास एक भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। क्या ये दे सकता है? नहीं। क्या ये दे सकता है? नहीं। क्या ये दे सकता है? नहीं। फिनाइल ग्रुप डायरेक्ट ही अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। क्या ये दे सकता है? नहीं। क्या ये दे सकता है? नहीं। तो आप समझ सकते हैं कि कौन देगा कौन नहीं देगा। बोलो हाँ, लिखें इसको।